क्या आपने कभी S.A.M.B.E. College के बारे में सुना है जिसकी establishment के दो साल के अंगर ही highest placement उनन्द 4 लाग गया हो डी हाँ, आज हम review करने वाले हैं एक बिल्कुल नए M.B.E. College का जिसने सिर्फ 2 सालों में ही उचाईयों को छुआ हो हलो गाइज, मैं हूँ आपकी host हिमालिका शर्मा और स्वागत है फिर से आपका college सोचकर तो friends, आज हम review करने वाले हैं XLRI Delhi का So, XLRI Delhi की स्थापना 2020 में Delhi NCR में हुई थी जिसे 36 एकर में बहुत ही खुबसूरत तरीके से बनाया गया है यह XLRI Duke का एक नया MBA college है जिसे बनाने का एक vision था Delhi NCR market को utilize करना Infrastructure की बात करें तो XLRI Delhi में 22 classrooms, 3 seminar hall, computer centers जैसी सारी सुगिदाय देखने को मिल जाती है यहां की library में आपको एक लाग से ज्यादा printed and e-books भी मिल जाएंगी आपके subjects और interest के हिसाब से courses यहां अगर देखी जाएं तो XLRI Delhi में बहुत सारे courses हैं लेकिन इसका flagship course है PGDM HRM यानि दो साल का post graduate program in human resource management और दूसरा है PGDM BM यानि a two year post graduate program in business management इन courses में admission के लिए आपको ZAD का exam देना पड़ेगा जिसमें आपको at least 92 to 94 percentile score करना होगा अगर आप XLRI Delhi जैसे prestigious college में पढ़ना चाते हो फीस के अगर बात करें तो आपको 27 लाग की around fees देनी पढ़ती हैं और इसमें hostel facilities included हैं बाकी अगर आप facilities की बात कर ही रहे हैं तो आपको 11 प्लस sports facilities देखने को मिल जाएंगी और यहां की faculty भी काफ़ी experienced है यहां XLRI जमशेदपूर की faculties भी guest speakers के रूप में अकसर आती रहती हैं तो quality of faculty पे ये college बिल्कुल भी निराश नहीं करेगा अब बढ़ते उस बात की ओर जिसका आप सभी बेस अबरी से इंतिजार कर रहे होंगे जो की है placements तो average placements की बात करें तो 27.58 lakhs इसका average placement रहा था and highest placements 49 lakhs तक जा चुका है consulting and sales and marketing field में इस college की काफ़ी अच्छी पकड़ है Deloitte, PwC, Amazon, Paytm, Microsoft, Flipkart, Mintra phone पे जैसी बड़ी बड़ी companies ने या students को job offer किया है बाकि summer placements की बात करें तो average stipend 1.5 lakh पर annum तक जा चुका है जो की अपने आप में बहुत बड़ी बात है अब बढ़ने ऐसी उन बातों पे जो XLRI Delhi को खास बनाता है और colleges से तो सबसे पहला है यहां का exchange program जिसका मतलब यहां यह है कि अगर आप चाहें तो बाहर की universities में exchange program में one या two terms के लिए foreign universities में भी पढ़ने जा सकते हैं और दूसरी बात है proximity to Delhi NCR job market क्योंकि NCR में job opportunities बहुत अच्छी हैं इसी वजह से इसकी placements काफी अच्छी देखने को मिल जाती हैं तो यह था इंडिया का one of the top and new MBA college जिसने मात्र दो सालों में ही MBA field में काफी अच्छी पकड बना ली हो Hope you guys like the video and ऐसी ही videos के लिए बने रहे है हमारे साथ and hit the bell icon and do subscribe to our channel Now see you in the next video